Hello guys, welcome to my यूट्यूब channel GS Race. I am Lovely Tiwari from GS Race. आज हम बात करते हैं हिस्ट्री के syllabus पर। सबसे पहले देखेंगे इसमें प्राचीन भारत का इतिहास, जिसमें पहला टॉपिक है प्रमुख सभ्यताएं, सिंधु सभ्यता तथा इनकी सहायक नदियां, हड़प्पा की सभ्यता तथा इनकी नगरीय व्यवस्था और यहाँ से खुदाई से प्राप्त हुए अवशेष। फिर वैदिक सभ्यता। अगला टॉपिक जो हमारा है वो है गुप्त वंश। इसमें देखेंगे मौर्य वंश, चंद्रगुप्त मौर्य, बिंदुसार, अशोक, इन लोगों के द्वारा किए गए महत्वपूर्ण युद्ध तथा इन लोगों के द्वारा किए गए महत्वपूर्ण निर्माण कार्य। फिर अगला टॉपिक जो हमारा है वो आता है जैन धर्म, बौद्ध धर्म और महाजनपद काल। गाइस ये हो गया हमारा प्राचीन भारत का इतिहास। अब हम बात करते हैं मध्यकालीन भारत के इतिहास का, जिसे दिल्ली सल्तनत का इतिहास कहते हैं। इसमें मुख्य फाइव डायनेस्टी हुई हैं, जिसमें पहला है गुलाम वंश। गुलाम वंश 1206 से 1290 तक रहा, जिसके फाउंडर कुतुबुद्दीन ऐबक थे। फिर अगला है खिलजी वंश। खिलजी वंश 1290 से 1320 तक रहा, जिसके फाउंडर जलालुद्दीन खिलजी थे। फिर अगला आता है हमारा तुगलक वंश। तुगलक वंश 1320 से 1414 तक रहा, जिसके फाउंडर गयासुद्दीन तुगलक थे। फिर आता है सैयद वंश। सैयद वंश 1414 से 1451 तक रहा, जिसके फाउंडर खिज्र खां थे। फिर आता है हमारा पांचवा जो है लोदी वंश। लोदी वंश 1451 से 1526 तक रहा, जिसके फाउंडर बहलोल लोदी थे और इसका अंतिम शासक था इब्राहिम लोदी। इब्राहिम लोदी की मृत्यु 1526 में हुई और 1526 में इब्राहिम की लो, इब्राहिम लोदी की मृत्यु के साथ ही लोदी वंश का पतन हो गया। अगला टॉपिक जो हमारा फिर आता है वो है मुगल काल। मुगल काल 1526 से 1707, ये जो टाइम पीरियड है ये मुगल काल के उत्कर्ष का टाइम पीरियड है। और 1707 से अठारह तक का जो टाइम पीरियड है ये मुगल काल का, ये मुगल काल को पतन की ओर ले जाता है और इस टाइम पीरियड को हम उत्तर मुगल काल भी कहते हैं। मुगल काल का संस्थापक जो था वो बाबर था। मुगल काल का जो अंतिम शासक था वो बहादुर शाह द्वितीय था। मुगल काल में 1707 के बाद अनेक शासक हुए, जैसे शाह आलम प्रथम, जहांदार शाह, फर्रुखसियर, रफ़ीउद्दरजात तथा रफ़ीउद्दौला, मोहम्मद शाह रंगीला, आलमगीर द्वितीय, आलम शाह द्वितीय, अकबर द्वितीय और बहादुर शाह द्वितीय। बहादुर शाह द्वितीय की मृत्यु अठारह सौ बासठ में हुई और इनकी मृत्यु के साथ ही मुगल काल का पतन हो गया। मुगल काल काफ़ी लंबा टाइम पीरियड था भारत में।
फिर हम बात करते हैं आधुनिक भारत के इतिहास का। इसमें सबसे पहले जो टॉपिक आता है हमारा वो है, सबसे पहले जो टॉपिक आता है हमारा वो है भारत में यूरोपीय शक्ति का आगमन। इसमें हम देखेंगे पुर्तगाल, डच, अंग्रेज, डेनिश और फ्रांसीसी। फिर है भारत में देसी रियासत। भारत में देसी रियासत, इसमें देखेंगे बंगाल। बंगाल में जैसे प्लासी का युद्ध तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन को हुआ। फिर देखेंगे बक्सर का युद्ध चौबीस अक्टूबर सत्रह सौ चौंसठ को हुआ। फिर इलाहाबाद की संधि देखेंगे। फिर अवध, अवध के बारे में जानेंगे, अवध के नवाब के बारे में देखेंगे। फिर हम देखेंगे हैदराबाद, हैदराबाद फिर कर्नाटक, कर्नाटक में तीन कर्नाटक युद्ध, मैसूर, मैसूर में देखेंगे हैदर अली, टीपू सुल्तान, चार आंग्ल मैसूर युद्ध देखेंगे। फिर मराठे, मराठे में पेशवा, तीन आंग्ल मराठा युद्ध। फिर सिख, सिख में महाराजा रणजीत सिंह, आंग्ल सिख युद्ध। उसके बाद जो अगला टॉपिक आता है हमारा वह है गवर्नर तथा गवर्नर जनरल। इसमें हम देखेंगे लॉर्ड क्लाइव, वेलेजली की सहायक संधि, विलियम बेंटिंक के सुधार, डलहौजी की हड़प नीति, सैनिक सुधार, शिक्षा में सुधार, Railway का विकास, सार्वजनिक निर्माण कार्य, पीडब्ल्यूडी। फिर आता है राजस्व व्यवस्था, भू राजस्व व्यवस्था। इसमें देखेंगे अस्थायी बंदोबस्त और महालवाड़ी व्यवस्था। फिर देखेंगे हम अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, फिर समाज सुधार आंदोलन, फिर उसके बाद हम देखेंगे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना अठारह सौ पचासी। फिर देखेंगे बंगाल विभाजन 1905, मुस्लिम लीग का गठन 1906, सूरत में कांग्रेस का विभाजन 1907, मार्ले मिंटो सुधार 1909, गांधी जी का भारत आगमन 1915, गांधी जी का क्षेत्रीय आंदोलन चंपारण, अहमदाबाद, खेड़ा। गाइस कभी-कभी पूछा जाता है कि गांधी जी का जो क्षेत्रीय आंदोलन है उसका सही सेट मिलाइए, तो इसका सही सेट होगा चंपारण, अहमदाबाद, खेड़ा। फिर देखेंगे हम होम रूल लीग आंदोलन 1916, लखनऊ समझौता पैक्ट 1916, कलकत्ता अधिवेशन 1917। फिर हम देखेंगे रॉलेट एक्ट 1919, फिर जलियांवाला बाग हत्याकांड 1919। फिर हम देखेंगे अगला टॉपिक जो हमारा आएगा वो है गांधीवादी चरण। इसमें देखेंगे खिलाफत और असहयोग आंदोलन, कांग्रेस खिलाफत स्वराज पार्टी, साइमन आयोग, नेहरू रिपोर्ट और सविनय अवज्ञा आंदोलन, कांग्रेस समाजवादी दल। उसके बाद देखेंगे क्रांतिकारी आंदोलन। इसमें देखेंगे गदर आंदोलन, एच आर ए का गठन, Hindustan Republic Army, H R A का full form Hindustan Republic Army. फिर देखेंगे काकोरी घटना, अशफाक उल्ला खां, राजेंद्र लाहिड़ी, रोशन सिंह, रामप्रसाद बिस्मिल, इन लोगों को फांसी दी गई थी। ये जो एच आर ए है इसी को चलाने के लिए इन लोगों ने लखनऊ के आसपास को, लखनऊ के आसपास ट्रेन लूटा था और इन लोगों को फांसी हो गई थी। फिर एच एस आर ए का गठन, हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक आर्मी। फिर देखेंगे साइमन कमीशन विरोध। फिर देखेंगे असेंबली बम कांड। उसके बाद देखेंगे हम राजगुरु भगत सिंह सुखदेव की फांसी, फिर सुभाष चंद्र बोस, इसमें देखेंगे आज़ाद हिंद फौज, फिर भारत छोड़ो आंदोलन, क्रिप्स मिशन 1942, शिमला समझौता, कैबिनेट मिशन, लॉर्ड माउंटबेटन योजना, और फिर देखेंगे संप्रदायवाद और भारत का विभाजन। गाइस ये हो गया हमारा हिस्ट्री का syllabus. आगे की वीडियो को देखने के लिए जीएस रेस subscribe करना ना भूलें। Thank you.